hello everyone guys आज आपको मैं बताने वाला हूँ TVS iqube की फोर myths के बारे में। हो सकता है जिसको आप भी सच मानते हो, मैं भी मानता था पहले। और ये myths ओनली ओनर को पता चलती है जब वो स्कूटर को ले लेते हैं। तो क्या है वो फोर myths, एक्सपीरियंस के साथ बताऊंगा। वीडियो को लास्ट तक देखना। आज का टॉपिक मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि इस वीडियो से आपको TVS iqube की top speed, range, charging time और maintenance को लेके सारे doubt clear हो जाएंगे। और अगर आप भी TVS iqube लेने के बारे में सोच रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है। तो बिना देरी किए चलिए करते वीडियो को स्टार्ट। गाइस सबसे पहले जो इसकी मिथ में क्लियर करना चाहूँगा इसकी top speed को लेके, कंपनी क्लेम करती है इसकी top speed 78 kilometre per hour, जो कि सच नहीं है। इसकी top speed काफ़ी वेरी करता है और डिपेंड करता है बैटरी परसेंटेज के ऊपर, यानी कि चार्ज ज़्यादा होने पर इसकी top speed आपको ज़्यादा ही मिलेगी और चार्ज कम होने पर इसकी top speed भी आपको कम ही मिलेगी। अगर स्कूटर में 80 टू 90% बैटरी चार्ज हो तो स्कूटर की top speed 88, 89, even 90 भी अचीव हो जाती है इसमें। और गाइस यहाँ पे मैं एक और बात कहना चाहूँगा, कई लोग कमेंट करते हैं हमारी वीडियो की क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं है, इसलिए मैं बस इतना ही कहना चाहूँगा कि आप हमारे द्वारा दिए जाने वाले वीडियो इन्फॉर्मेशन पे ध्यान देना, क्योंकि हमारे पास इतने सारे इक्विपमेंट नहीं है कि हम सिनेमेटिक व्यू शूट कर पाएँ। इसलिए आप वीडियो की इन्फॉर्मेशन पे ध्यान देना, ना कि कैमरे की क्वालिटी पे। और अब आप इसकी top speed देख सकते हैं जो कि 80 टू 90% चार्ज होने पर आती है इसकी मैक्सिमम स्पीड। और जैसे जैसे बैटरी कम होती जाती है वैसे इसकी top speed भी कम होती जाती है। और लास्ट में अगर स्कूटर में 5% भी बैटरी है तो इसकी top speed 75-76 तक ही जाती है। वैसे 75-76 की top speed भी इनफ है, बट चार्ज स्कूटर के कंपेयर कम है इसकी स्पीड, तो चार्जिंग से फ़र्क तो पड़ता है इसकी स्पीड में। और अब बात कर लेते हैं इसके रेंज की। गाइस मेरे पास है TVS iqube S model और स्कूटर में रेंज शो करता है 105 किलोमीटर। और सिंगल पर्सन पे अगर आपका ही वेट मेरी तरह 60 केजी के आसपास है तब आपको भी 100 किलोमीटर की रेंज मिल जाएगी। अब आप इसमें पूछेंगे कि इसमें गलत क्या है, तो गाइस इसमें गलत ये है कि ये सिंगल पर्सन पे ही 100 किलोमीटर की रेंज देगी, डबल पर्सन पे नहीं। डबल पर्सन पे ये 80 टू 85 किलोमीटर की रेंज देगी, वो भी जब जब आप इसको सॉफ्टली चलाएंगे और ज़्यादा से ज़्यादा रीजनरेटिव ब्रेकिंग सिस्टम को यूज़ होने देंगे। और अगर आप इसमें तीन लोग बैठ गए तो जैसे ऊँट बाल्टी में से पानी पीती है, ये वैसे ही पूरा रेंज पी जाएगी। फिर 60 किलोमीटर की रेंज मिलना भी मुश्किल है, यानी कि 150 केजी से वेट ज़्यादा होते सही स्कूटर की बैटरी काफ़ी तेज़ी से डाउन होती है। और काफ़ी बार हमने इसे ट्राई भी किया है, दो तीन यहाँ तक कि चार लोग को बिठाकर भी हम इसको चला चुके हैं। स्कूटर में कोई दिक्कत नहीं होगी, बस पिकअप कम हो जाएगी और रेंज काफ़ी ज़्यादा कम हो जाएगी। इसलिए इस बात को भी आप पहले ही कैलकुलेट करके चलना ताकि बीच सफ़र में आपको कोई दिक्कत ना हो। तो उम्मीद करता हूँ रेंज को लेके मैंने आपके सारे doubt clear कर दिए होंगे।
और अब बात कर लेते हैं इसके charging time की। और उससे पहले गाइस मैं आपको इसका चार्जर दिखा देता हूँ, जो कि काफ़ी ज़्यादा भारी है और चार्जर की क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है। जब आप इसको हाथ में लेंगे तो कहीं से भी आपको ये चीप क्वालिटी का नहीं लगेगा। काफ़ी भारी बिल्ड क्वालिटी के साथ आता है इसका चार्जर, जिससे लगता है काफ़ी अच्छी लाइफ देने वाला है ये चार्जर। और चार्जर में वायर की क्वालिटी वगैरह भी काफ़ी अच्छी है और इसमें आपको चार्जर की एक साल की वारंटी भी मिलती है। और इस चार्जर से चार्ज करने के लिए आपके घर में अर्थिंग कनेक्शन होना ज़रूरी है, जो कि आपके चार्जर और आपके स्कूटर की सेफ्टी के लिए है। ये तो मैंने आपको दिखा दिया चार्जर और चार्जर की बिल्ड क्वालिटी, बट मुझे जो है डाउट क्लियर करना था charging time को लेके। तो मुझे इस स्कूटर को चलाते हुए समथिंग समथिंग छः सात महीने हो रहे हैं और इस स्कूटर को चार्ज होने में वाकई में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है। और टीवीएस जो क्लेम करता है इसकी charging time को साढ़े चार घंटे में एटी परसेंट तक चार्ज होने का। और अभी मैं मेरा रियल लाइफ यूज़र एक्सपीरियंस बताऊं तो पाँच से साढ़े पाँच घंटे लग जाते हैं इसको एटी परसेंट चार्ज होने में। और अभी पिछले महीने से मुझे लग रहा है गाइस इसका charging time जो है पहले के कंपेयर बढ़ गया है। अभी ये स्कूटर पहले से ज़्यादा टाइम लेने लगा है चार्ज होने में, बट बैटरी में अभी तक कोई भी दिक्कत नहीं हुई है। अगर होगी तो वो भी मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। और इसका चार्जर भी I P sixty five rating के साथ आता है, dust proof and water proof. अगर I P sixty seven rating के साथ आता तो ज़्यादा अच्छा होता, फिर भी कोई नहीं, डस्ट से तो इसको कोई दिक्कत नहीं होगी और साथ ही हल्के फुल्के वाटर से भी इसको कोई दिक्कत नहीं होने वाली है, जिसका कि टी वी एस ने ध्यान रखा काफ़ी अच्छी बात है, क्योंकि हल्का फुल्का पानी लग ही जाता है डेली यूज़ की चीज़ों में। और अब बात कर लेते हैं maintenance की। गाइस इलेक्ट्रिक स्कूटर लेने से पहले मैंने यूट्यूब पे काफ़ी सारी वीडियो देखी थी जिसमें ये बोला था कि इसमें maintenance की कोई ज़रूरत नहीं है, जो कि गलत है। अगर आप भी ऐसा कुछ सोचते हैं तो मैं आपको बता दूं कि ये बिल्कुल झूठ है। स्कूटर इलेक्ट्रिक हो या पेट्रोल, दोनों को ही maintenance की ज़रूरत तो पड़ती है। और अधिकतर आपको ज़ीरो maintenance का वो बोलेंगे जिनका कोई ब्रांड नहीं है, उनका तो सीधा यही कहना रहता है कि इलेक्ट्रिक स्कूटर में मोटर और बैटरी के अलावा है ही क्या जो इसमें maintenance लगे। अब ऐसे में कई लोग मुझे भी गलत समझेंगे, बट गाइस मैं आपको बस अवेयर करना चाहता हूँ इस धोखाधड़ी के प्रति, क्योंकि कई सारे डीलर्स ऐसे होते हैं जिनका फोकस ओनली गाड़ी बेचने पे रहता है और फिर जब उनके काफ़ी सारे व्हीकल में प्रॉब्लम चालू हो जाए तब छः महीने साल भर के अंदर डीलरशिप तोड़ के भाग जाते हैं। क्योंकि मेरे घर के आसपास के काफ़ी सारे डीलर्स ये सब कर चुके हैं, इसलिए मैं बस आपको अवेयर करना चाहता हूँ। और रही बात इसके maintenance की, तो इलेक्ट्रिक स्कूटर में काफ़ी सारे सेंसर आते हैं, जैसे कि इसके मोटर में सेंसर है, इसके साइड स्टैंड में सेंसर है, डिस्प्ले में सेंसर है, इवन बैटरी तक में सेंसर है।
और इस स्कूटर की सर्विस आपको हर 4000 किलोमीटर में कराना रहता है, नहीं तो आपको इसके मोटर से एक्स्ट्रा साउंड और हल्का सा वाइब्रेशन भी फील हो सकता है स्कूटर में लोड ज़्यादा होने की कंडीशन में। हालांकि हम ये कह सकते हैं कि पेट्रोल स्कूटर के कंपेयर इलेक्ट्रिक स्कूटर को मेंटेनेंस की कम ज़रूरत पड़ती है, पर जीरो मेंटेनेंस कहना मेरी तरफ से पूरा गलत होगा। और अगर आप इसको बिना मेंटेनेंस दिए स्कूटर को चलाते रहेंगे तो अल्टीमेटली इसकी लाइफ तो कम होगी, जिससे ले दे के आपके पैसे अभी नहीं तो बाद में खर्च हो ही जाएंगे। और अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव या वैल्यूएबल लगा हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो फिर मिलते हैं next video में।